नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। राजस्थान में संविदा कर्मचारियों के नियमितीकरण को लेकर के आज मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी ने दिवाली का तोहफा दे दिया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, राजस्थान के संविदा कर्मचारियों से जो भी अपडेट आएगा सबसे पहले आप सभी संविदा कर्मचारियों को देखने और सुनने को मिलेगा। तो लंबे समय से राजस्थान के संविदा कर्मचारियों को नियमितीकरण के साथ साथ मानदेय वृद्धि का इंतज़ार था। उनको यही इंतज़ार था कि आखिर दिवाली के दिन माननीय मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी ने आश्वासन दिया है कि दिवाली तक सभी कर्मचारियों का मानदेय भी बढ़ाया जाएगा, साथ ही साथ नियमितीकरण आदेश भी जारी कराया जाएगा। तो सबसे पहले मैं आप सभी के मानदेय वृद्धि को लेकर के कह देना चाहता हूं कि जिन भी संविदा कर्मचारियों का अनुभव राजस्थान में आठ साल से कम का है, उन सभी संविदा कर्मचारियों के मानदेय में राजस्थान सरकार ने दस हज़ार रुपये की वृद्धि किया है। जी हाँ, दस हज़ार रुपये का मानदेय वृद्धि का ऐलान हुआ है। जिनका मानदेय दस हज़ार रुपये था, अब उनको दस हज़ार और ऐड किया जाएगा तो बीस हज़ार होगा। अगर जिसका बीस हज़ार मानदेय था उसको तीस हज़ार का मानदेय दिया जाएगा। यह राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी के द्वारा ऐलान किया गया है कि राज्य के सभी कर्मचारियों के मानदेय में बम्पर वृद्धि हो चुकी है। अब बात आती है कि नियमितीकरण पे क्या कहे हैं मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी ने। तो मुख्यमंत्री जी के द्वारा आज आप सभी संविदा कर्मचारियों का शुभ आरंभ हो चुका है, परमानेंट लेटर जारी हो चुका है। पूरा एक लाख तीस हजार संविदा कर्मचारियों को राजस्थान सरकार सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने का वादा कर दिया है और आप लोगों का नियमितीकरण आदेश जारी हुआ है। पहले चरण का नियमितीकरण आदेश आज मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी ने जारी कर दिया है। उम्मीद करता हूँ जनवरी 2025 तक सभी कर्मचारियों को सरकारी कर्मचारी के पदों पर नियुक्त कर दिया जाएगा। I hope मेरा वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।